हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं etabs tutorial सीरीज़। आज की वीडियो में हम ई टैब के ऊपर एक ट्यूटोरियल बनाएंगे जो एक कमेंट किया हुआ है एक सर ने, कौस्तुभ काठो के, सॉरी अगर मैं प्रोनाउंस ना कर पाऊँ आपका नाम, लेकिन आपने कहा है सर स्लैब डिफाइनिंग के टाइम आपने जब shell thick modelling type select किया तो एनालाइज पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, and same for membranes. Yes, जब हम ई टैब के अंदर स्लैब डिफाइन करते हैं तो वहाँ चार ऑप्शन आते हैं। एक आता है आपका लेयर, एक आता है आपका मेम्ब्रेन्स, एक आता है थिक सेल और एक आता है थिन सेल। हमें कौन सा, जब हम कोई बिल्डिंग डिज़ाइन कर रहे हैं तो हमें कौन सा आ, इसमें से स्लैब डिफाइन करना चाहिए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है। तो हम क्या करते हैं, हम ये चारों टाइप के स्लैब बनाते हैं, उसको एनालाइज करते हैं, देखते हैं क्या इफेक्ट पड़ता है, फिर उस इफेक्ट को देखकर हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहले तो इनको thank you कि उन्होंने इतना अच्छा क्वेश्चन पूछा। और एक इन्फॉर्मेशन आपको मैं देना चाहूँगा कि अब मैं वीडियोज़ वर्ल्ड चैनल पर जो भी वीडियो बनाऊँगा वो आपके कमेंट में पूछे गए या आपका सजेशन दिया हुआ ट्यूटोरियल ही के ऊपर मैं वीडियो बनाऊँगा। जैसे उन्होंने पूछा है कि स्लैब में टाइप्स ऑफ स्लैब में ई टैब में, उसके ऊपर एक वीडियो, जैसे इन्होंने पूछा था कि फुटिंग का, मैंने वो वीडियो बना दी है। अब इनकी वीडियो बना रहा हूँ, उसके बाद नीचे की ओर स्टील डिज़ाइन के ऊपर एक वीडियो बनाऊँगा, संतोष सर ने पूछी हुई है। तो इस तरह से मैं कमेंट को लेके उसी के ऊपर वीडियो बनाऊँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ई टैब हम ओपन करते हैं। मैंने क्या सोचा है आइडिया कि हम चार स्लैब बनाएंगे, first, second, third and fourth. इसको हम बनाएंगे लेयर, इसको बनाएंगे मेम्ब्रेन्स, इसको बनाएंगे थिन, इसको बनाएंगे थिक, और इन चारों को एनालाइज करेंगे। फिर चारों के रिजल्ट चेक करेंगे कि क्या इफेक्ट पड़ता है आखिरकार हमारा इन टाइप्स को लेके। तो सबसे पहले मैं ई टैब के अंदर न्यू मॉडल यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ, build setting Indian I S eight hundred और कोड, ओके। यहाँ पे मैं डिफाइन, जैसे कि मैंने बताया कि मेरे को एक इस तरह से प्लान डिफाइन करना है जिसमें चार हिस्से हों, उसके एक दूसरे से कनेक्ट ना होना, रिजल्ट पर इफेक्ट पड़ेगा। इस तरह से हो, बीच में गैप हो।
ठीक है, तो यहाँ पे भी गैप हो, या दोबारा से बताता हूँ, इस तरह से मैं बनाना चाहता हूँ। एक स्लैब, दो स्लैब, तीन स्लैब, चार स्लैब। तो अगर आप देखेंगे इधर, अगर हम नंबर ऑफ ग्रिड देखें तो one two three four, one two three four, X direction और वाई डायरेक्शन में दोनों में, एक्स और जेड में दोनों, वाई में चार चार हैं। और स्पेसिंग भी हम ले लेते हैं फाइव फाइव मीटर ले लेते हैं, ठीक है, और वन फ्लोर। चलिए, तो यहाँ पे हमने फोर फोर स्पेसिंग दोनों डायरेक्शन में फाइव फाइव वन फ्लोर, और हम ओके कर देते हैं, ये आ गया है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं डिफाइन करता हूँ material, add new material, Indian concrete thirty M grade, okay. Title यही रहने देते हैं, सब चीज़ यही रहने देते हैं, डिफ़ॉल्ट एम थर्टी यहाँ पे आ चुका है। डिफाइन सेक्शन फ्रेम, सबसे पहले हम ऐड न्यू करते हैं एक rectangle beam, beam M thirty इसको ले लेते हैं और इसको four hundred by four hundred हम साइज ले लेते हैं बीम का। फिर एक ऐड प्रॉपर्टी करते हैं कॉलम रेक्टेंगल, इसका टाइटल डालेंगे कॉलम और इसका ग्रेड एम थर्टी और इसका six hundred by six hundred column ले लेते हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे आ गया एक कॉलम और एक बीम। अब हम डिफाइन करते हैं स्लैब, तो डिफाइन सेक्शन प्रॉपर्टी में स्लैब, इन दोनों स्लैब को डिलीट कर देते हैं। चलो इसी को मॉडिफाई करते हैं जो पहले से दी हुई है, स्लैब वन, स्लैब वन को डालते हैं लेयर, लेयर टाइप की स्लैब है एम थर्टी। देखिए यहाँ पर भी लेयर ऑप्शन आ रहा होगा, ये रहा। ठीक है, इसमें इसने थिकनेस नहीं पूछी, ओके कर दिया, एक लेयर आ गया। ऐड न्यू प्रॉपर्टी, अब इसमें डालते हैं Membrance, Membrance थर्टी टू हंड्रेड, यही रहने देते हैं, two hundred thickness add membranes. एक और स्लैब ऐड करते हैं सेल थिक, और यहाँ पे सेल थिक कर देते हैं और टू हंड्रेड, ओके। एक और प्रॉपर्टी ऐड करते हैं सेल थिन, और यहाँ पे सेल थिन है पहले से टू हंड्रेड, ओके। चार लेयर आ गई यहाँ पे, क्लोज। सबसे पहले यहाँ पे हम कॉलम पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे जो हमने कॉलम लिया है कॉलम नाम से उसको लेते हैं और यहाँ बनाते हैं एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, चार कॉलम। इस तरह से हम कॉलम बनाएंगे यहाँ पे।
कॉलम बन गए। अब यहाँ से बीम ले लेते हैं और यहाँ पे बीम जो हमने डिफाइन किया है वो चेंज कर लेते हैं, बीम। ठीक है, तो हम इसको ऐसे ड्रैग करके भी बना सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर कहीं पर, यहाँ पर कोई बीम नहीं बनेगा। ठीक है, अब लेते हैं हम स्लैब। स्लैब में यहाँ लेते हैं सबसे पहले लेयर यहाँ पे, फिर हम लेते हैं मेम्ब्रेन्स यहाँ पे, फिर लेते हैं हम थिक यहाँ पे, और फिर लेते हैं हम थिन यहाँ पे। एक बार नाम चेक कर लेते हैं, तो नाम चेक करने के लिए यहाँ पे टिक मार्क जो है ये यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पर अदर असाइनमेंट में सेक्शन सेल्स का लेयर मेम्ब्रेन सेल्स। ठीक है, अब क्या करते हैं हम, क्योंकि सेल्फ वेट तो लगा हुआ है, सेल्फ वेट से ही एनालाइज करेंगे, एनालाइज कर देते हैं। यहाँ पे पूछ रहा है तो slab, slab analysis, yes analyse हो गया है। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करते हैं प्लान पे, और जो हमारी स्लैब है ये रहा, स्लैब के सेल्स के हम यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट देखते हैं एम वन वन। ठीक है, और यहाँ पे क्लिक करके देखते हैं बीम्स के अंदर bending moment with values, bending moment. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे सब में प्रॉपर्टी सेम है, लोड सेम है, केवल स्लैब चेंज है। तो फर्स्ट जो हमने लेयर डाली थी उसमें देखो बेंडिंग मोमेंट भी बीम में कम आ रहा है 5.4, और यहाँ पर भी कोई बेंडिंग मोमेंट नहीं दिखा रहा है, यानी कि लेयर का मतलब है एक इमेजिनरी स्लैब मान लीजिए जो कोई लोड ट्रांसफ़र नहीं कर रही है, इसका कुछ कोई भी वेट नहीं है। ठीक है, इसलिए यहाँ पे इसके मान लीजिए आप इस स्लैब के ऊपर एक किलो वन किलो न्यूटन लोड लगाते हैं तो वन किलो न्यूटन बीम में ट्रांसफ़र हो जाएगा, स्लैब के स्लैब का वेट नहीं होगा इसमें। ठीक है, ना ही वो स्लैब में कोई डिफॉर्मेशन हो रहा है लेयर के अंदर। सेकंड में चलते हैं मेम्ब्रेन्स। मेम्ब्रेन्स में देखिए कितना आ रहा है बेंडिंग मोमेंट, ट्वेल्व। ठीक है, और यहाँ पे देखिए ट्वेल्व आ रहा है, यहाँ पर भी ट्वेल्व आ रहा है, twelve point six eight, twelve point six four, twelve point five seven. ठीक है, एक बार दूसरी प्रॉपर्टी हम चेक करते हैं यहाँ पे ये वाली, या फिर हम यहाँ पे चेक करते हैं shear force. ठीक है, और एक चीज़ और चेक कर लेते हैं, थोड़ा सा मुझे डाउट है, एक बार प्रॉपर्टी जो हमने डिफाइन की है स्लैब की, उसमें मेम्ब्रेन्स में अगर हम क्लिक करें तो यहाँ पे मेम्ब्रेन्स नहीं है, मुझे यही सकता यहाँ पे मेम्ब्रेन्स होना चाहिए था। ठीक है, ओके। अब इसको यहाँ पे सेल थिक में क्या थिक हमने चूज़ किया था, कभी-कभी माउस सही से काम नहीं करता तो होता नहीं है। थिक पे डबल क्लिक करते हैं तो थिक है, थिन पे डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पर थिक तो ठीक है, थिन पे एक बार क्लिक करके देख लेते हैं, थिन में ठीक है। अब इसको एनालाइज करते हैं क्योंकि थोड़ा सा रिजल्ट में डिफरेंस आता है मेम्ब्रेन्स में और सिंपल लेयर में आ नहीं रहा था यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे हमने सेल्स की बेंडिंग मोमेंट को किया और यहाँ पे हमने सॉरी यहाँ पे तो हमने सेल्स के बेंडिंग मोमेंट को एक्टिवेट किया है और यहाँ पे हम करते हैं डिफॉर्मेशन बीम्स के अंदर विथ वैल्यू। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे तो कोई बेंडिंग आ नहीं रही है, जिसकी वजह से केवल जो बीम कॉलम का खुद का सेल्फ वेट है उसी की वजह से बेंडिंग मोमेंट जनरेट हो रही है यहाँ पे। और यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट बहुत ज़्यादा आ रही है, यानी कि ये जो स्लैब है हमारे यहाँ पे मेम्ब्रेन्स, ये कुछ भी वे कुछ अपना मतलब कि ये क्या कर रही है, ये लोड डायरेक्टली अपना पूरा वेट ट्रांसफ़र कर रही है, ठीक है। और यहाँ पे शेल थिन और थिक पे क्या आ रहे हैं, थोड़ा बहुत डिफॉर्मेशन ये भी बेयर कर रही हैं और यहाँ पे इसलिए थोड़ा बेंडिंग में देखिए लगभग सेम सा आ रहा है, ठीक है। ये आपके थिन है, ये आपके थिक है। देखिए होता क्या है, मान लीजिए ये आपका कोई फ्रेम है और यहाँ पे कोई लोड लगाया जाए टेन, अगर ये जो फ्रेम है, ये ये जो है, ये जो ये चीज़ अगर डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर देगी इन दोनों पे लोड, तो यहाँ कितना आएगा फाइव और यहाँ फाइव। लेकिन अगर इसके अंदर थोड़ा सा डिफॉर्मेशन होता है तो टेन ट्रांसफ़र नहीं करेगी, यहाँ पे फोर पॉइंट हो सकता है नाइन ट्रांसफ़र करे, थोड़ा सा ही एब्जॉर्ब कर लेगी लोड को अगर डिफॉर्मेशन होता है। तो मेम्ब्रेन्स में ही होता नहीं है तो डायरेक्टली टोटल लोड ट्रांसफ़र हो जाता है, इसलिए रिजल्ट यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट आपका ज़्यादा आ रहा है, लेयर में आपका कुछ नहीं आ रहा है। और शेल थिक यानी कि जिसकी स्पेन, जो आपका ये स्पेन है, अगर इसके वन फिफ्थ से डेप्थ ज़्यादा है तो उसको थिक बोलते हैं और वन फिफ्थ से डेप्थ कम है तो उसको थिन बोलते हैं। दरअसल जो थिक सेल है उसमें शीयर डिफॉर्मेशन ज़्यादा होता है, यानी कि उसको हम नेगलेक्ट नहीं कर सकते शीयर डिफॉर्मेशन थिक में। और थिक कब होती है, जब वन फिफ्थ ऑफ स्पेन से थिकनेस ज़्यादा हो, ठीक है। यहाँ पे थिकनेस इक्वल है इसलिए रिजल्ट में इतना डिफरेंस नहीं आ रहा है, ठीक है। और थिन में क्या होता है, one by fifth of the span से थिकनेस कम होती है। यहाँ शीयर डिफॉर्मेशन को एक बार नेगलेक्ट भी हम कर सकते हैं। तो ये होता है हमारा इन सब के बीच में डिफरेंस। ये है आपकी लेयर, मेम्ब्रेन्स, थिक और ये है आपकी थिन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो या आपकी कोई भी हेल्प हुई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने किसी भी ट्यूटोरियल और इंक्वायरी के लिए कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि मैं आने वाली सारी वीडियो कमेंट्स में जो आप लोगों की डिमांड होगी उसी के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। Thank you.